छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रियंका गांधी की हिरासत पर बीजेपी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने एक वीडियो ट्वीट कर दावा किया है कि जिस कमरे में प्रियंका गांधी को रखा गया है उसके ऊपर एक ड्रोन उड़ रहा है। बघेल ने सवाल किया कि वह ड्रोन आखिर किसका है। वीडियो के साथ भूपेश बघेल ने लिखा, 30 घंटे से अधिक से हिरासत में रखी गई प्रियंका गांधी जी के कमरे के ऊपर ये ड्रोन किसका और क्यों है। वीडियो में एक ड्रोन उड़ता दिख रहा है, आगे एक कमरा दिखाया जा रहा है। दावा किया गया है कि इस कमरे में ही प्रियंका गांधी को रखा गया है। बता दें कि प्रियंका गांधी सोमवार को lakhimpur kheri जा रही थी। उनको सुबह-सुबह ही sitapur में हिरासत में ले लिया गया था। उनको sitapur के गेस्ट हाउस में रखा गया है। इस बीच प्रियंका गांधी ने sitapur से ही पीएम मोदी के नाम संदेश जारी किया है। इसमें उन्होंने पूछा कि पीएम आज आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने lucknow आ रहे हैं, लेकिन क्या उन्होंने वह वीडियो देखा है जिसमें कार lakhimpur kheri में उन किसानों को कुचलकर आगे बढ़ रही है। प्रियंका गांधी ने आगे कहा कि इस वीडियो को पीएम देखें और बताएं कि मंत्री और उनके बेटे पर कार्रवाई अब तक क्यों नहीं हुई। प्रियंका ने कहा, मेरे जैसे विपक्ष के नेताओं को तो आपने बगैर किसी ऑर्डर एफआईआर के रखा है, लेकिन मैं जानना चाहती हूं कि ये लोग आज़ाद क्यों हैं। प्रियंका ने आगे कहा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव पर पीएम मोदी को याद करना चाहिए कि आज़ादी हमें किसानों ने दिलाई। देश की सीमाओं पर आज भी किसानों के बेटे ही सेवा करते हैं। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल आज lucknow पहुंच चुके हैं। मिली जानकारी के मुताबिक वह sitapur में प्रियंका गांधी से मिलते हुए lakhimpur kheri जाएंगे। हालांकि उनको आगे जाने नहीं दिया जाएगा, यह साफ नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट, Aaj Ki Khabar.